अगर मैं आपसे ये कहूँ कि इस बर्फ़ी को मैंने सिर्फ 40 रुपए में बिना बेसन, बिना मावा, बिना कंडेंस मिल्क और बिना दूध के बनाया है तो शायद आप मेरी बात पर यकीन नहीं करेंगे। लेकिन इस बर्फ़ी को मैं आपको घर पर ही बिल्कुल हलवाई स्टाइल में बनाना सिखाऊंगी, वो भी सिर्फ 40 रुपए में। तो देखते हैं कि इस टेस्टी बर्फ़ी को जो बाज़ार में इतनी महंगी मिलती है उसे घर पर आसानी से कैसे बनाया जाता है। लेकिन फ्रेंड्स, इससे पहले आप हमारी Rajwadi Rasoi को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और हाँ, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें।
फ्रेंड्स, मैदा बर्फी बनाने के लिए ये मैंने यहाँ पर एक कटोरी मैदा लिया है। आप ये देख सकते हैं कि इस कटोरी का ही मैंने मेजरमेंट सेट किया है। आप भी ऐसा ही एक बर्तन ले लें और उसका मेजरमेंट सेट कर लें और उसी मेजरमेंट से हम सब कुछ बनाएंगे। तो यहाँ पर ये अभी एक कटोरी मैंने मैदा लिया है और एक कटोरी ये मैं आपको दिखा रही हूँ, लेकिन हम 1.5 कटोरी मैदे का इस्तेमाल करेंगे। तो ये यहाँ पर गैस पर मैंने कढ़ाई रख ली है और अब मैं इसके अंदर 2 चम्मच डालती हूँ हमारा ये घी। तो ये जो मैदा बर्फी है इसे बनाने में बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं लगेगी, बहुत ही आसानी से और झटपट ये बन जाएगी। तो घी हमारा गर्म हो चुका है और अब हम इसके अंदर डालते हैं हमारा मैदा। आपको मैं ये बता दूं कि यहाँ पर मैं 1.5 कटोरी मैदा लूंगी और मैदे को हमें रोस्ट करना है, मतलब मैदे को सेक लेना है। तो ये 1 कटोरी मैदा मैंने इसमें डाला और इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और ये बचा हुआ आधा कटोरी मैदा मैं और इसमें डाल देती हूँ, यानी कि टोटल 1.5 कटोरी मैदा मैंने लिया है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अब हम मैदे को रोस्ट करेंगे और इसे तब तक रोस्ट करेंगे जब तक इसका कच्चापन ना चला जाए। तो आपको मेरी ये बात ध्यान रखनी है कि इसे तब तक रोस्ट करना है जब तक इसका कच्चापन ना चला जाए। लेकिन हाँ, इस बात का भी हमें ध्यान रखना है कि हमें इसका कलर चेंज बिल्कुल नहीं करना है। और फ्रेंड्स, 1-2 मिनट तक चलाने के बाद मैं इसमें 1 चम्मच घी और डाल देती हूँ, क्योंकि बड़ा सूखा सूखा सा ये लग रहा है। तो यहाँ पर मैं इसमें 1 चम्मच घी और मिक्स कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा जो मैदा है वो रोस्ट हो रहा है। आपको मैं ये बता दूं कि हलवाई लोग भी इसी तरह से मिठाई बनाते हैं। वो कम मावा लेते हैं, ज़्यादा मैदा लेते हैं और उनकी मिठाइयों में अक्सर मिलावट के बारे में भी हमने सुना है। तो उसी ट्रिक का इस्तेमाल करके हम बिना मिलावट के घर पर ही मिठाई बना सकते हैं। तो हम घर पर ही क्यों ना बनाएं। इसीलिए मैं आपको यहाँ पर ये ईजी रेसिपी बनाना सिखा रही हूँ। आप देखिए, इसमें कुछ नहीं लगता है। अभी तक मैंने सिर्फ मैदे और घी का इस्तेमाल किया है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमने हमारे मैदे को अच्छे से रोस्ट कर लिया है। इसका कच्चापन भी निकल चुका है और इसका कलर जो है वो बिल्कुल बरकरार है और इसमें अच्छे से एक फ्रेगनेंस आने लगेगी जिससे आप समझ जाएंगे कि आपका जो मैदा है वो रोस्ट हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल कर एक तरफ कर लेंगे और इस कढ़ाई में ही हम चाशनी बनाएंगे।
तो फ्रेंड्स, अब हम चाशनी बनाएंगे। चाशनी बनाने के लिए मैं यहाँ पर चीनी डाल देती हूँ कढ़ाई में। आपको मैं ये बता दूं कि जो मेजरमेंट हमने सेट किया है उस हिसाब से मैंने यहाँ पर 1.5 कटोरी चीनी ली है। तो ये 1.5 कटोरी चीनी मैंने इसमें डाल दी है और इसके अंदर हम डालेंगे 1 कटोरी पानी। और अब इसे हम मेल्ट कर लेते हैं और लगातार चलाते हुए हमको ये चाशनी बना लेनी है। यहाँ पर हम एक तार की चाशनी बनाएंगे, तो आपको ये याद रखना है कि आपको एक तार की थोड़ी सी गाढ़ी चाशनी जो होती है वो तैयार करनी है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारी चाशनी जो है वो बनकर तैयार हो चुकी है। एक तार की ये चाशनी है और इसे कैसे चेक करते हैं वो मैं आपको मेरे पुराने वीडियोस में भी बता चुकी हूँ, तो मैं आपको बार बार नहीं बताऊंगी। मुझे उम्मीद है कि आपने सारे वीडियोस मेरे देखे होंगे और आप वैसे सीधे भी पहचान सकते हैं कि जब ये इस तरह से तार बंधने लग जाए ना, ये देखिए ये एकदम सिंपल तरीके से गिर रही है, तो ये एक तार की चाशनी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। और फ्रेंड्स, अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ये हमारा केसर और दूध। एक्चुअली ये केसर को मैंने दूध के अंदर भिगो कर रखा था और अब मैं इसके अंदर ये डाल दूंगी। केसर वाला जो दूध है उसका यूज़ करने का हमारा पर्पस सिर्फ यही है कि हम मिठाई के अंदर कलर दे सकें, लेकिन अगर आपके घर में केसर नहीं है तो उसका भी हमारे पास एक ऑप्शन है। आप जो भी आपकी मर्जी हो वैसा आप फूड कलर यूज़ कर सकती हैं, आपका वो ही कलर आएगा। और क्योंकि ये मिठाई हमें सस्ते में भी बनानी है तो मैं आपसे यही कहूँगी कि अगर आपके पास केसर ना हो तो फिर आप फूड कलर का यूज़ कर सकती हैं। और अब हम हमारे चाशनी के अंदर डाल देते हैं हमारा मैदा। अब मैं इसके अंदर ये मैदा डाल रही हूँ। देखिए कलर डार्क आने के लिए यहाँ पर मैं भी इसके अंदर थोड़ा सा फूड कलर डाल ही रही हूँ। तो मैं भी आपसे यही कहूँगी कि सस्ते में ये मिठाई आपको बनानी है, इसलिए आप आराम से इसके अंदर फूड कलर डालें बेफिक्र होकर, और कोई नहीं पहचान पाएगा कि आपने जो बर्फी बनाई है वो मैदा बर्फी है। और इन सारी चीज़ों को अब हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं चलाते हुए। इसके अंदर हम डाल देते हैं मिल्क पाउडर। आपको मैं ये बता दूं कि मावा अगर हम बाजार से लाएंगे तो वो बहुत महंगा पड़ेगा, लेकिन मिल्क पाउडर से ये जो मिठाई है वो बिल्कुल सस्ते में बन जाएगी और मावा जो होता है उसी के टेस्ट के साथ, मतलब ये जो आपकी मिठाई है ना, इसे खाकर सब लोग आपकी तारीफ करेंगे और आप Rajwadi Rasoi की तारीफ करेंगे। सारी चीज़ों को मैं अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देती हूँ और इसी के बीच में मैं हमारी ट्रे भी तैयार करती हूँ, क्योंकि हमें बहुत जल्दी जल्दी इसको जमाने की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए मैं पहले से ये ट्रे तैयार करके रख रही हूँ। ये मैंने एक थाली ली है, आपके पास ट्रे हो तो आप ट्रे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसके अंदर अच्छे से घी लगा दिया है ताकि हमारी बर्फ़ी जब जम जाए ना तो वो ईजीली निकल सके। और ये जो स्टेप है आप ये बहुत जल्दी जल्दी बीच में ही कर ले पूरा बर्फ़ी बनाने के प्रोसेस के। ये देखिए फ्रेंड्स, घी मैंने लगा लिया है हमारी ट्रे पर और मैं इसे अच्छे से चला लेती हूँ।
आप खुद ये देख सकते हैं कि हमारा बैटर कितने अच्छे से कढ़ाई छोड़ने लग गया है और कढ़ाई छोड़ने लग गया है, इसका मतलब ये बर्फी जो है वो बनने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और फटाफट इसे ट्रे में सेट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अब मैं हमारा जो पूरा बैटर है वो डाल देती हूँ इस ट्रे में। कितना खूबसूरत लग रहा है ये, आप खुद भी देख सकते हैं। और अब मैं इसे अच्छे से इस तरीके से सेट कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, इसे सेट करने का ये एक और तरीका मैंने बताया है आपको कि ये जो मैंने चम्मच है ना उसके नीचे घी लगा लिया है और फिर मैं उससे इसे सेट कर रही हूँ। तो इससे ये अच्छे से सेट हो जाएगी और इसकी जो ऊपर वाली लेयर है वो बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी। तो आप भी इस ट्रिक का उपयोग करके बर्फी जमा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बर्फी हमारी सेट हो चुकी है और अब हम इसे 1 घंटे के लिए रख देते हैं जमने के लिए। 1 घंटे बाद हम इसे चेक करेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आप टच करके देख सकते हैं हमारी ये जो चक्की है, हमारी ये जो बर्फी है वो पूरी अच्छे से सेट हो चुकी है। और अब हम इसकी कर लेते हैं कटिंग। तो ये देखिए, इस तरह से मैं इसे काट लूंगी। कितना परफेक्टली ये जो हमारी बर्फी है वो कट रही है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए कितनी परफेक्ट बर्फी हमारी जो है वो कटकर तैयार हुई है। और अब मैं इन्हें हमारी प्लेट में रख देती हूँ, जिस प्लेट में मैंने बाकी सारी बर्फी रख रखी है। और ऐसे मैं कलरफुल बादाम से हमारी बर्फ़ी को सजा देती हूँ। तो देखिए ये कितनी सुंदर हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। आप इन्हें देख सकते हैं, ये इन्हें कोई भी नहीं कह सकता कि ये मैदे की बर्फ़ी है। ये दिखने में बिल्कुल बेसन की बर्फ़ी लग रही है और ये हलवाई जैसी बहुत टेस्टी बनेगी, ट्रस्ट मी। तो आप इस बर्फ़ी को बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए। और हाँ, अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो इतनी आसान रेसिपी सीखने के लिए हमारी Rajwadi Rasoi को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you, मिलते हैं किसी अगली रेसिपी के साथ। Bye bye.